करीब साल भर पहले मैंने इस कॉलम में लिखा था कि एनडीए बीजेपी मोदी सरकार अनाज के न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी नहीं करके भारी गलती कर रही है। पिछली एनडीए सरकार 1999 से 2004 के दौरान भी यही गलती हुई थी। उस सरकार को 2004 में इसलिए जाना पड़ा था क्योंकि एनडीए को तब बड़ी संख्या में किसानों के वोट नहीं मिले थे। मोदी सरकार उस गलती को दोहरा रही है। वह भूल गई है कि किसानों के हाथ में जो चीज होती है, उनके लिए उसकी काफी अहमियत होती है। सड़क, बिजली और रसोई गैस की तुलना में जेब में पड़े पैसे की वैल्यू किसानों के लिए कहीं अधिक है। मोदी सरकार की इस गलती का नतीजा हम सबके सामने है। बीजेपी एक के बाद एक उपचुनाव हार रही है। इस साल महाराष्ट्र में किसानों के मुंबई तक के मार्च ने बीजेपी को हिला दिया था। वे अपनी खराब हालत देश के सामने लाने के लिए प्रदर्शन कर रहे थे। अब उत्तर भारत के किसानों ने विरोध का झंडा उठा लिया है। उन्होंने आंदोलन शुरू किया है, जो 10 जून तक चलेगा। विरोध जताने के लिए किसान शहरों में सामान नहीं भेज रहे हैं। इससे शहरी इलाकों में फलों, सब्जियों की कीमत बढ़ रही है। कुछ ऐसा ही 1990 में भी हुआ था, जब महेंद्र सिंह टिकैत की अगुवाई में किसानों का एक आंदोलन साल भर तक चला था। अनसुलझी समस्या। भारत में चंपारण से लेकर बारदोली तक किसान आंदोलनों का लंबा इतिहास रहा है। कई एक एक्सपर्ट्स ने किसानों की समस्या का निदान खोजने की कोशिश की है। इनमें बाबा साहब आम्बेडकर भी शामिल हैं, जिन्होंने ठीक एक सौ साल पहले इस विषय पर शानदार पेपर लिखा था। इसके बावजूद किसानों की समस्या जस की तस बनी हुई है। प्रोडक्टिविटी बढ़ने के बावजूद किसानों की हालत नहीं सुधरी है, क्योंकि जब वे ज़्यादा अनाज उगाते हैं तो उसकी कीमत कम हो जाती है और उनकी आमदनी नहीं बढ़ती। अर्थशास्त्र में इस प्रॉब्लम को कॉबवेब थ्योरम कहा जाता है। इसमें किसान इस साल की कीमत के आधार पर फैसला करते हैं कि अगले साल क्या उगाना है। इसलिए कभी खास अनाज की सप्लाई बढ़ जाती है तो कभी कम हो जाती है। आखिर दिक्कत कहाँ है? आखिर कृषि क्षेत्र के साथ दिक्कत कहाँ है और क्यों किसानों की आमदनी नहीं बढ़ रही है? अगर आप नेताओं से पूछें तो वे बीज, खाद, सिंचाई और कीटनाशकों की कमी का हवाला देते हैं। हालाँकि इनमें से कई अपने इलाकों में इन्हीं चीज़ों की बिक्री करते रहे हैं। अगर आप अर्थशास्त्रियों से पूछें तो वे बताएँगे कि दिक्कत अनाज के दाम और बाजार से जुड़ी है। अगर आप आर्थिक इतिहासकारों से पूछेंगे तो जवाब मिलेगा, इसमें नया क्या है? कृषि क्षेत्र के साथ दुनिया भर में हमेशा ऐसा ही होता आया। आम समझ कहती है कि कृषि पर आश्रित लोगों की संख्या बहुत अधिक है। अगर उनकी हालत में सुधार लाना है तो उनमें से एक हिस्से को गैर कृषि जरियों से कमाई करनी होगी। चलिए मान लेते हैं कि आपने भारत में कृषि पर आश्रित आधी आबादी को किसी न किसी तरह से दूसरे जरियों में शिफ्ट भी कर दिया, तब भी कम से कम 40 करोड़ लोग उस पर आश्रित रहेंगे। कुछ लोग कृषि क्षेत्र की समस्या के लिए हिंदू उत्तराधिकार कानून को दोषी ठहराते हैं। उनका कहना है कि इस कानून में किसान पिता की संपत्ति में सभी बच्चों को बराबरी का हक दिया गया है।
इससे जमीन के टुकड़े बढ़ते रहते हैं और खेती फायदेमंद नहीं रह गई है। अगर आप किसानों की समस्या पर नौकरशाहों से बात करें तो जवाब मिलेगा, हमें नहीं पता क्या किया जाए। इसके बावजूद देश की कृषि नीति के केंद्र में नौकरशाह बने हुए हैं। ऊपर जिन बातों का जिक्र किया गया है, देश की सरकारों ने भारतीय कृषि क्षेत्र की समस्या को दूर करने के लिए इनके कई कॉम्बिनेशन यानी मिले जुले रूप अपनाए, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। किसान गरीब बने रहे और वे और गरीब हो रहे हैं। यह सिलसिला जारी रहेगा। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि सरकार की नीति का फोकस किन चीजों पर हो। सरकारों का ध्यान किसानों को सब्सिडी देने, न्यूनतम समर्थन मूल्य और कर्ज माफी पर रहा है। असल समस्या के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है कि कृषि पर जरूरत से अधिक लोग आश्रित हैं। किसानों की समस्या दरअसल आबादी की समस्या है। यह कर्ज, टेक्नोलॉजी और सिंचाई से जुड़ी प्रॉब्लम नहीं है। यूरोप को 19वीं सदी में इस परेशानी का सामना करना पड़ा था तो उसने लोगों को दूसरे महादेशों में भेजना शुरू किया। चीन ने किसानों को गांवों में बंधक बना रखा है, जिसके बारे में दुनिया कुछ नहीं जानती। ऐसे में हम इस समस्या को कैसे हल करेंगे?